Tell me the name of witnesses. इतना ही मैं एक सवाल पूछ लेता हूँ इसे। The names of witnesses are Saroja Gowda and Munna Gowda. क्या बात है, ये document के अंदर से उसने नाम उठाए और आपको बता दिया। What is the total sales figure of all team leaders combined. तो यहाँ पे ये टोटल कर रहा है और यहाँ पे वो बता रहा है total sales figure of all the team leaders यहाँ पे आ चुका है। Answer is mark down, right. इस तरह से उसने आंसर किया कि भाई यहाँ पे जो अमाउंट दिखाई दे रही है इन सभी का टोटल इसने कर दिया है, राइट। दोस्तों अब आप document से भी बातें कर सकते हो। आपके पास Excel File है उससे आप बात कर सकते हो, आपके पास Word फाइल है उससे आप बात कर सकते हो, या तक आपके पास PDF फाइल है उससे भी आप बात कर सकते हो। आप बोल रहे होंगे क्या बोल रहे हो सर, जरा डिटेल में एक्सप्लेन करो। AI टूल की मदद से आज क्या कुछ नहीं कर सकते, अपना काम आसान कर सकते हैं। और ऐसा ही एक AI टूल जो आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं उसकी डिटेल इंफॉर्मेशन मैं आपके लिए लेके आया हूं। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि भाई PDF के अंदर कुछ कंटेंट है उसके ऊपर आप कैसे सवाल पूछ सकते हैं, कैसे ये जवाब देगा, या फिर अगर आपके पास Excel File में कुछ कंटेंट पड़े उसका कैलकुलेशन आपको चाहिए तो ये AI टूल आपको लाके देगा। कैसे, ये प्रैक्टिकली मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो एंड तक देखिए। मैं सतीश complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. तो इंट्रो पार्ट में जिस AI टूल की मैंने बात की आपसे, उससे एक्सेस करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, जिसके ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने ये ब्राउजर में इस तरह से पेज ओपन होगा और ये है lightpdf.com। यहाँ पे आप देख सकते हैं chat with any documents online for free, right. यहाँ पे आपको दिया है PDF, Word, Excel, PPT and EPUB supported documents होते हैं। इन सभी document के साथ यहाँ पे आप चैट कर सकते हैं दोस्तों। और ये चैट आपको ऐसे करना है जैसे आप किसी इंसान के साथ चैट करो, जैसे आप किसी इंसान को सवाल पूछते हो वैसे आप इसे सवाल पूछो, वो जवाब देगा और वो इंस्टेंट जवाब देगा। अब मैं इतनी बातें करने से अच्छा मैं प्रैक्टिकली दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए आपको ये ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट फाइल्स, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे कुछ फाइल्स मैंने रखी है। सबसे पहले यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक एग्रीमेंट मैंने रखा है, तो ये PDF फाइल है, मैं इसके ऊपर दिखाता हूँ। फिर हम प्रोजेक्ट डेटा पे देखेंगे, फिर Word की फाइल के ऊपर भी देखेंगे कैसे काम करता है। काफ़ी इंटरेस्टेड, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा सभी फाइल का जवाब आपको कैसे मिलेगा। जैसे मैं इस फाइल को लोड करता हूँ, ये एनालाइज करता है इस फाइल के अंदर क्या क्या कंटेंट है, इसका AI टूल एनालाइज कर रहा है। तो जैसे इसने document एनालाइज किया, आपको यहाँ पे उसने आइडिया दिया कि भाई ये लीव एंड लाइसेंस एग्रीमेंट है between this person and this person, residential unit in Mumbai, right. पूरा एग्रीमेंट का एक आइडिया दे दिया है यहाँ पे कि भाई ये बेसिकली document क्या है। ओके, उसके बाद उसने कुछ सवाल भी दिए, who is licensor and where is the residential unit located. तो ये अगर सवाल का जवाब आपको चाहिए तो आप इस पर क्लिक करो। इसके नीचे एक और सवाल दिया है, उसके नीचे एक सवाल दिया है, और आप नहीं चाहते इनमें से कोई भी जवाब तो आप दूसरा कोई क्वेश्चंस यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे आप पूछना चाहते हैं इस document में tell me the name of witnesses, इतना ही मैं एक सवाल पूछ लेता हूँ इसे, देखते हैं ये प्रॉपर जवाब देता है कि नहीं देता है। The names of witnesses are Saroja Gowda and Munna Gowda. क्या बात है, ये डॉक्यूमेंट के अंदर से उसने नाम उठाए और आपको बता दिया। चलिए मुझे एग्रीमेंट की स्टार्ट डेट पता करनी है। Agreement start date please date, tell me agreement start date, ऐसा भी लिख सकते हैं, या एग्रीमेंट स्टार्ट डेट आप इतना भी लिखोगे तो भी वो समझ जाएगा कि भाई आपको एग्रीमेंट स्टार्ट डेट चाहिए। वो हो ओके। यहाँ पे मुझे रजिस्ट्रेशन चार्जेस देखने हैं कि इसमें रजिस्ट्रेशन चार्जेस क्या है। Tell me the registration charges, ऐसे मैंने लिखा है। इस एग्रीमेंट में रजिस्ट्रेशन चार्जेस जो है वो कितना है, यहाँ पे आपको दिख रहा है थाउजेंड रुपीज़, राइट। तो यहाँ पे इसने बताया कि भाई क्या क्या चार्जेस कहाँ पे लगे, हर एक सवाल को आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। ये एक रजिस्टर एग्रीमेंट है, इसमें पूरी डिटेल्स है। अब मैं एग्रीमेंट नहीं दिखा सकता ड्यू टू कॉन्फिडेंशियल डेटा, लेकिन मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि मैं पूछना चाहता हूँ इस एग्रीमेंट में कितने लाइट्स है ना रूम में इंक्लूड है। Tell me the number of lights and fans. Agreement में लाइट्स एंड फैंस कितने इंक्लूड है, वो बता रहा है three fans, six tube lights, three bulbs. Okay, residential unit, यहाँ पे apartment flat number tower one nine zero two. तो यहाँ पे प्रॉपर आंसर दे रहा है आपको जो आप सवाल पूछते हो। इस PDF के अंदर जितने भी कंटेंट है उस कंटेंट के ऊपर आप जो सवाल पूछना चाहते हैं वो पूछ सकते हैं। तो आप टेनेंट का नाम अगर पूछना चाहते हैं, let me know tenant name, tenant name क्या है भाई, कौन है टेनेंट नेम, ओनर नेम या टेनेंट नेम आप फाइंड आउट करना चाहते हो तो ये भी आप यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस डॉक्यूमेंट के अंदर जितने भी कंटेंट है उससे रिलेटेड आप ढेर सारे सवाल यहाँ पे पूछ सकते हैं। एग्रीमेंट एंड डेट पूछ सकते हैं, रेंट चार्जेस पूछ सकते हैं, everything you can ask the questions. तो यहाँ पे आपको मैंने आइडिया दिया है, इसका जवाब आपको इंस्टेंट मिलेगा दोस्तों। और ये जो जवाब आपको मिलता है वो लिस्ट में, पैराग्राफ में या टेक्स्ट ओनली टेबल्स में आपको मिलने वाला है दोस्तों यहाँ पे। और ये LightPDF dot com का चैट सपोर्ट करता है Windows, Mac, Android, iOS, Safari browser also. और साथ ही में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे जो फाइल साइज अपलोड करने की उसकी कोई लिमिट नहीं है, मतलब थर्टी एम बी की होनी चाहिए, ट्वेंटी एम बी की होनी चाहिए, टेन एम बी की, ऐसा कोई फाइल साइज का लिमिट नहीं है। चैट सेशंस का भी कोई लिमिट नहीं है और अपलोड टाइम्स का भी लिमिट नहीं। लेकिन अगर आप फ्री में इसे इस्तेमाल करते हो तो ट्वेंटी पेजेस तक की फाइल आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। अगर आप इसका पेड वर्जन लेते हो तो आप बड़ी फाइल भी अपलोड कर सकते हैं। तो अभी मैंने आपको बस PDF बताया, अब हम Excel File को अपलोड करके देखते हैं इसका जवाब कैसे देता है ये। तो मैं यहाँ पे बैक बटन पे क्लिक करूंगा, फिर यहाँ पे सिलेक्ट फाइल्स, फिर यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट डेटा नाम की Excel File अपलोड कर रहा हूँ और ये एनालाइज कर रहा है। चलिए इसने एनालाइज किया, the document provide list ten team leaders, बता रहा है कि डॉक्यूमेंट में टीम लीडर्स है। अब मैं ये Excel File आपको दिखा सकता हूँ, साइड में ओपन रखता हूँ। तो यहाँ पे आप Excel File भी देख सकते हैं, ये टेन टीम लीडर है, बराबर उसने बताया कि भाई ये टेन टीम लीडर है, प्रोजेक्ट है, इसका सेल्स है। तो यहाँ पे डेटा में आप देख सकते हैं कि भाई ये टेन टीम लीडर्स का डेटा है, देयर रिस्पेक्टिव प्रोजेक्ट्स है ना, उनके प्रोजेक्ट भी दिए और उनके सेल्स फिगर भी दिए। डेटा को प्रॉपरली आइडेंटिफाई करने का काम पहले वो कर लेता है, एनालाइज करता है कि भाई डेटा में क्या है। और प्रोजेक्ट्स भी टू टाइप्स के प्रोजेक्ट है, एक मार्क एंड रॉक। देखिए एक मार्क प्रोजेक्ट है और एक रॉक प्रोजेक्ट है, क्या बात है। तो यहाँ पे कुछ उसने सवाल भी दिए है आपको कि भाई इस डेटा के ऊपर आप ये ढूंढना चाहते हैं क्या, what is the total sales figure of all the team leaders combine. तो आपके पूरे टीम लीडर जितने भी उनकी कंबाइंड सेल्स फिगर क्या है, या फिर मार्क प्रोजेक्ट की जो कैटेगरी है उसका हाईएस्ट सेल फिगर क्या है, how many team leaders are there in a rock project category, rock project category में कितने टीम लीडर्स है।
तो मैं इसका जवाब चाहता हूँ, what is the total sales figure of all team leaders combined. तो यहाँ पे ये टोटल कर रहा है और यहाँ पे वो बता रहा है total sales figure of all the team leaders यहाँ पे आ चुका है और उसने टोटल फिगर्स को यहाँ पे एडिशन करके भी आपको बताया। Answer is mark down, right. इस तरह से उसने आंसर किया कि भाई यहाँ पे जो अमाउंट दिखाई दे रही है इन सभी का टोटल इसने कर दिया है, राइट। सो इंटरेस्टिंग है। मैं चाहता हूँ कि कितने टीम लीडर्स है रॉक प्रोजेक्ट में, तो यहाँ पे मैं ये सवाल को ले रहा हूँ, पिक कर रहा हूँ, बेसिकली टाइप करने की जगह यहाँ से पिक किया मैंने और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है वो टेबल फॉर्म में भी आंसर दे रहा है आपको। क्या बात है, मैंने आपको बोला था ना ये लिस्ट में, पैराग्राफ्स में और टेक्स्ट ओनली टेबल्स में आंसर देता है यहाँ पे। तो टेबल फॉर्म में पूरा का पूरा आंसर दे रहा है। There are three team leaders in the rock project category, तो आपको पूरा टेबल भी दिखाई दे रहा है और उसमें बता रहा है कि भाई इसमें तीन रॉक प्रोजेक्ट कैटेगरी के टीम लीडर्स है। ऐसा ही मैं सवाल चाहता हूँ, सपोज मैं इस सवाल को दोबारा कॉपी कर लेता हूँ और बस इधर रॉक प्रोजेक्ट की जगह मैं यहाँ पे मार्क प्रोजेक्ट लिखता हूँ। तो मार्क प्रोजेक्ट कैटेगरी का मैं यहाँ पे जवाब चाहता हूँ, तो लेट्स सी ये क्या जवाब देता है। और यहाँ पे वो बता रहा है कि भाई मार्क प्रोजेक्ट में सेवन टीम लीडर्स, यहाँ पे बस मार्क के ही बताया, यहाँ पे पूरा टेबल उसने बताया था लेकिन काउंटिंग बताया था कि तीन टीम लीडर्स है, लेकिन यहाँ पे बस इसने मार्क का ही निकाल के दिया है आपको seven team leaders in mark project category, right. So इस तरह से आपको जवाब मिलते हैं आपके फाइल के ऊपर। यहाँ पे आपको कोई फार्मूला लगाने नहीं आ रहा है, काउंटिंग फार्मूला नहीं आ रहा है, समी फार्मूला नहीं आ रहा है, तो आप यहाँ पे बस आपके सवाल डाल दो, सारे के सारे फार्मूलाज का रिजल्ट आपको मिल जाएगा। बेसिकली अगर आप फार्मूला सीखना चाहते हो तो उसका कोर्स मैंने डिज़ाइन किया, डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी जहाँ से आप कोर्स सीख सकते हैं एक्सेल का वगैरह। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई ये जो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे टूल लग रहा है, जहाँ पे आप सारे सवालों के जवाब ढूंढ सकते हैं। आपको है ना अलग अलग सवाल इस फाइल के ऊपर ढेर सारे आपके सवाल हो सकते हैं कि भाई मार्क प्रोजेक्ट वालों की टोटल सेल्स निकालो, तो वो भी आप निकाल सकते हैं, या फिर आप रॉक प्रोजेक्ट वाले की टोटल सेल्स चाहिए, या फिर गणेश मिश्रा इस पर्टिकुलर सेल्स चाहिए, या हाईएस्ट सेल चाहिए, तो वो भी आप निकाल सकते हैं। जैसे ये सवाल है यहाँ पे, which team leader has the highest sales figure in mark project category. Mark project category में कौन सा टीम लीडर है जिसका हाईएस्ट सेल है, ये उसका सेल्स फिगर भी है और उसका नाम यहाँ पे आ रहा है शोएब मलिक। देखते हैं हमारे डेटा में ये रहा शोएब मलिक जो कि मार्क प्रोजेक्ट कैटेगरी में हाईएस्ट। अगर आप देखोगे तो मार्क में, मार्क में आपको वही हाईएस्ट मिलेगा, राइट। मार्क प्रोजेक्ट कैटेगरी में वही हाईएस्ट मिलेगा। यहाँ पे मैंने प्रोजेक्ट कैटेगरी का नाम गलत लिखा था, मार्क एक्चुअली मार्ग है, फिर भी उसने जवाब दे दिया था यहाँ पे आपको कि भाई मार्क प्रोजेक्ट कैटेगरी नहीं मार्क, अब उसने आंसर मार्क का निकाल लिया बेसिकली। ओके, वहाँ पे मार्क ही हमने ऊपर स्पेलिंग किया था, फिर भी करेक्ट आंसर यहाँ पे मिल रहा है। सो यहाँ पे आपको आइडिया आ चुका है कि भाई ये ai tool आपकी स्पेलिंग को भी थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेता है, करेक्ट कर लेता है और काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट टूल लग रहा है मुझे ये। तो अभी हमने Excel File से रिलेटेड कुछ सवाल पूछे, अब Word फाइल के ऊपर भी देखते हैं। मैं सिलेक्ट फाइल करता हूँ और यहाँ पे मेरे पास है ten most I M P questions in Excel M I S, right. Excel M I S से रिलेटेड दस I am P questions यहाँ पे मैंने इस Word फाइल में रखे हैं जो कि यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। ओहो, राइट, You can check it out. तो ये जो क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस यहाँ पे उसने एनालाइज कर लिए और वो बता रहा है कि भाई what is the V lookup function, इसके बारे में आप जानना चाहते हैं, या फिर आप can you explain different types of charts available in Excel, okay. और ये what is the conditional formatting in Excel and how you can be use in a manipulate data. तो यहाँ पे आप पहले क्लिक करते हैं वी लुकअप फंक्शन के बारे में, तो वो पिक कर लेगा कि भाई वी लुकअप के बारे में आपने क्या इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट में दी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वी लुकअप का पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन उसने दिया है, आराम से आप पढ़ सकते हैं। वैसे वी लुकअप के ऊपर मैंने ढेर सारे वीडियो बनाए, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि भाई अगर आपको एक बड़ा डॉक्यूमेंट है और आपको पता है कि यार मुझे एक फॉर्मूला या कुछ कंटेंट उसमें से चाहिए, तो आप यहाँ पे आकर सवाल पूछो, वो आपको डायरेक्टली जवाब देगा। आपको यहाँ पे आकर ढूंढने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे आप Microsoft Word, Microsoft Excel, PDF, PPT, EPUB, इन फाइल्स के अंदर जो सवाल है उसके जवाब ढूंढ सकते हैं इसकी मदद से, राइट। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग एआई टूल है। अगर आपको अच्छा लगा तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, अभी चेकआउट करो। साथ ही में अगर आप चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब करो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करो, और अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट और एप्लीकेशन की लिंक दी है, ज़रूर चेकआउट करो। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग टूल के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.